Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। Two of wands, six of pentacles, the Hierophant, strength और फिर है द हैंग्ड मैन। सो इस वक्त अगर आप लोगों का रिलेशनशिप स्लो चल रहा है या आपको लगता है कि आप लोग स्टक हैं और एक ख़ास लेवल से आगे नहीं बढ़ रहे हैं या प्रोग्रेस नहीं हो रही है, सो ये बात आ, आपके पर्सन चाहते हैं कि आपको पता हो कि ये इंसान बहुत डीपली सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में और बहुत सिंसियरली और सीरियसली सोच रहे हैं, बिकॉज़ आप लोगों की रीडिंग के सेंटर में द हायरोफेंट एनर्जी है। ये एक बहुत कमिटेड स्पिरिचुअल एनर्जी है, ये लर्निंग की एनर्जी भी है। सो ये इंसान लर्न कर रहे हैं, ग्रो करना चाहते हैं स्पिरिचुअली भी, ज़िंदगी में भी अब एक नेक्स्ट स्टेप पर जाना चाहते हैं। ये इंसान आपके साथ इस रिश्ते को मजबूत करना चाहते हैं। ये इंसान एक फ़ाइनल डिसीजन लेना चाहते हैं। ये इंसान सपोर्ट आपको करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप भी उन्हें सपोर्ट करें, आपके साथ एक इक्वल और एक बैलेंस्ड रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। सो, ये इंसान काफ़ी मुझे पॉजिटिव थॉट्स में नज़र आ रहे हैं और साथ ही साथ वो एक्शन लेने के बारे में भी सोच रहे हैं और जैसा मैंने कहा कि डिसीजन, एक फ़ाइनल डिसीजन लेना चाहते हैं। एंड I feel कि ये इंसान, इन्होंने चूज़ किया है आपको, वो चूज़ करना चाहते हैं हमेशा आपको, वो प्रायोरिटी देना चाहते हैं आपको, वो आपके साथ एक्सप्लोर करना चाहते हैं ज़िंदगी को, इस कनेक्शन को, दुनिया को, you know, आपके साथ एक्सप्लोर करना चाहते हैं। सो, ये इंसान आपके साथ बहुत कमिटेड, बहुत लॉयल फील कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। आपके साथ एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील कर रहे हैं, एक ऐसा बॉन्ड जो कभी नहीं टूट सकता है, जो कोई नहीं तोड़ सकता है और किसी के कुछ भी कहने से नहीं टूट सकता है। सो, ये इंसान आपके साथ बहुत ज़्यादा इस वक्त कनेक्टेड हैं एंड I feel कि स्पिरिचुअल वे में, एक बहुत रिस्पेक्टेबल वे में ये इंसान आपके साथ बहुत ज़्यादा इस वक्त कनेक्टेड फील कर रहे हैं। उनके दिल में आपके लिए रिस्पेक्ट है, रिस्पेक्ट देना चाहते हैं आपको और कुछ भी गलत नहीं करना चाहते हैं। बहुत स्पिरिचुअल एनर्जी है, बड़ी सिंसियर एनर्जी है। लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं और क्या फील कर रहे हैं।
Four of cups. So maybe recently आपके पर्सन आपको टाइम नहीं दे पाए, आप लोगों के दरमियान कोई टावर मोमेंट आया, कोई फाइट हुई, बट ये इंसान चाहते हैं कि आप ये बात अपने जहन में रखें कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं जेन्युइनली, और वो पीस बनाना चाहते हैं। वो इस चीज़ के बारे में नहीं सोचना चाहते जो हुआ आप लोगों के दरमियान, उसके बारे में नहीं सोचना चाहते, पीस बनाना चाहते हैं और मनाना चाहते हैं आपको। वो पास्ट के बारे में नहीं सोचना चाहते, पास्ट को भुला देना चाहते हैं। सो आई ऑल्सो फील कि ये इंसान ये भी सोचते हैं कि वो इस अपॉर्चुनिटी को आपके साथ मिस नहीं करना चाहते, आपको एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी के तौर पर नहीं देखना चाहते। वो ये सोच रहे हैं कि आप डिवाइन की तरफ से उनका गिफ्ट हैं जिसे वो खोना नहीं चाहते, जिसे वो मिस नहीं करना चाहते हैं। और आपका उनकी ज़िंदगी में आना बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, वो सोच भी नहीं सकते थे कि उन्हें किसी से प्यार हो जाएगा। ये बहुत अनएक्सपेक्टेड था उनके लिए। वो सोच नहीं सकते थे कि आप जैसा कोई इंसान आएगा उनकी ज़िंदगी में जो उन्हें ट्रू लव देगा, जो सेल्फलेस होगा, जो दिल से केयर करने वाला इंसान होगा। वो नहीं सोच सकते थे कि कोई ऐसा उनकी ज़िंदगी में आएगा। सो आज ये इंसान बड़े डिफरेंट अंदाज में, बड़ी डिफरेंट लाइट में इस कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं और आपके बारे में सोच रहे हैं। सो ये इंसान अपने पास्ट के बारे में नहीं सोचना चाहते, अपने पास्ट से इस प्रेजेंट का कंपैरिजन नहीं करना चाहते हैं। वो ये सोच रहे हैं कि ये एक डिवाइन अपॉर्चुनिटी है, डिवाइन लव है, जिसे वो खोना नहीं चाहते हैं, जिसे वो कमिटेड रहना चाहते हैं, जिसे वो और स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, जिसे वो तोड़ना नहीं चाहते हैं विद स्ट्रेंथ कार्ड। और इस कनेक्शन ने उन्हें बड़ी स्ट्रेंथ दी है, वो ये भी सोचते हैं, बड़ी मोटिवेशन दी है। सो मे बी आपके पर्सन कोई ऐसे इंसान थे जिनका एतबार ही नहीं था, ट्रू लव पर ख़त्म हो गया था या था ही नहीं सिरे से, उनको फैंटेसी की बातें लगती थी, बट नाउ दे फील कि ट्रू लव एग्जिस्ट करता है और वो चेरिश करना चाहते हैं इस कनेक्शन को, इस लव को। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.